Hello everyone and I welcome you all to my channel exploring Delhi with Adya guys मैं आप लोगों को आज एक नया मंडे मार्केट एक्स्प्लोर करवाने जा रही हूँ इस साल मैंने इस मार्केट में पहली बार कदम रखा है वैसे मैं कही बार इस मार्केट को दिखा चुकी हूँ आगे सब कुछ बताऊंगे इस मार्केट में कैसे पहुँशना है क्या टाइमिंग्स है वीडियो में अंते तक बने रहेगा यहाँ पर बहुत से पर्मनेंट स्टोर्स हैं जहाँ पर की काफी अच्छी सेल चल रही है तो उसका भी ऑफसीजन सेल का फायदा आप उठा सकते हो और कल मैंने जंडे वालन मार्केट का जो साइकल मार्केट है बच्चो का टॉय मार्केट है वो कवर किया था प्राइजे और कॉंटेक नंबर के साथ तो वहां से भी आप घर बैठे शॉपिंग कर सकते हो अगर आपने वो व्लॉग नहीं देखा है तो चेक आउट कर लीजेगा जरूर कल ही मैंने अप्लोड किया है इसके अलावा शादी की शॉपिंग, साड़ी, सूट, और चांदनी चौके मैंने भर-भर के वीडियोज ड लिखना चाहते हैं तो मेरा यानि आद्या का चानल जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को अन करना ना भूलें अब यकीन नी करोगे मार्केट से वापस आते टाइम मैंने जैसे ही रिक्षा लिया उस पर अल्रड़ी मेरे एक सब्सक्राइबर बैठी हुई थी मैं तो नहीं जानती लेकिन मैम ने मुझे पहचान लिया नेहा जी हैं जो मुझे मार्केट में मिली थी और नेहा जी की तो ब्यूटिफुल सी डॉटर हैं बिल्कुल मैम की तरह प्रिशा और दिविशा तो प्रिशा और दिविशा अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आध्या मासी की तरफ से आपको बहुत सारी बेस्ट विशे गाट प्लेस यू बेबीस दोस्तों कल मैंने आपको साइकल मार्केट का व्लॉग दिखाया है अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देख लीजेगा और दर्या गंज मार्केट का पार्ट टू भी मैं अप्लोड कर चुकियों पार्ट वन को आपने बहुत प्यार दिया इसके लिए तहे दिल से शुक्रिया पार्ट टू आपको खाने पीने के बहुत सारे ओप्शन्स देखने को मिलेंगे जो कि मुझे किसी भी मार्केट की सबसे बेस्ट बात लगती है और इनी खाने पीने की शॉप्स के आगे ना प्रपर सीट भी बनी हुए तो आप अराम से पहले अपना नाश्ता पानी कर सकते हो फिर शॉ कि कलेक्शन मिल रही है इसमें कोरियन एतनिक मीना कारी वाले हर तरीके के स्टोन वाले एरिंग्स आपको मिल जाएगे ऑक्सिडाइस्ट भी है तो यह आप ले सकते हो बस आपको इने थोड़ा सा पॉफ्यूम और पानी से पसीने से बचाना होता है ताकि इसकी जो इस तरीके के सेट थे और बॉइस के लिए ये मार्केट काफी धासू है यहाँ पर आप काफी कम बजट में बॉइस के लिए अच्छे कपने ले सकते हो टीनेज के लिए भी और एडर्ल्स के लिए भी तो यह जो मैं आपको दिखा रही हूँ है सेल प्राइज मैंने मेंशन कारगोज में देख सकते हो ब्लाग भी है भया के पास तो जो आपको पसंद है ले सकते हो अच्छे से चेक जरूर कर लेना इनसे नेक्स्ट जो टेबल है यहाँ पर 100 रुपीज की सेल की शर्ट थी इसमें हर तरीके की शर्ट है तो मैं आपको यही कह रही हूँ चेक जरूर यह मुझे ओक ओक लगे शर्ट ठीक है 100 रुपीज की साब से ठीक है थोड़ी आपको मेहनत करने पड़ेगी चांटने की और अगर आप बिल्कुल फ्रेश में लेना चाहते हूँ तो यहां पर पैंट बिल्कुल आपको सामने ही मिलेगी अभी मैं आपको लोकेशन दिखा यह सारी शॉप तीन-चार आजपास ही थी अब इसमें भया ने बताया कि हमारे पास हर तरीके के साइज है प्लस चाहे कितना प्लस आजए हमारे पास आपको साइजस मिल जाएंगे अगर आप एक पैंट लोगे तो आपको 300 की मिलेगी तो मेट्रो स्टेशन में आपको खार्यू ना ये शॉप के अंदर लगा हुआ था सारा हैंगर्स का बहुत सारा कलेक्शन था हंडर्ड भी था इसमें 150 200 295 इस तरीके से बहुत सारा डिस्पली था तो उपर जो आप देख रहे हो आपको ऐसे क्रॉप टॉप्स मिल जाएंगे सिर्फ और सिर्फ 200 रुपीज में देखिए आप इतनी प्यारी प्यारी आपको वन पीस ड्रेसे मिल रहे हैं इनकेस आप बीच साइड जा रहे हो या आप ऐसी जगा जा रहे हो जहां पर आपको ट्रावल करना है जहां पर आप शॉट ड्रेसे पहनना प्रेफर करोगे तो ये ड्रेसे आप ले सकते हो इन के पास maximum जो प्राइस था वो 300 रुपीज का ही था बाकी सब उसके अंडर में ही है तो सबका अलग-अलग टेस्ट होता है कुछ चीज है मुझे नहीं पसंदार थी पर बगलवाली दी अपनी फ्रेंड को दिखा के कह रही थी यह दे कि अच्छा लग रहा है तो सबका अपना प्राइस वाइस बिल्कुल जैन्वन है और बस आप जो भी लेना अच्छे से चेक ज़रूर कर लेना अगर किसी और के लिए ले रहे हो तो भहिया लोगों से हर बार कंफर्म किया कीजे कि अगर पसंद नी आया तो चेंज हो जाएगा या नहीं यहां पर देखो आपको पै इन में भी फ्रॉक्स मीडी यह सब आपको मिल जाएंगी नेक्स्ट भी आपका 295 वाला रेंज है देखे इतने सारे रायक अंदर तक लगे हुए हैं तो एक एक रायक मैं दिखा नहीं सकती पॉसिबल नहीं है आप यहां जरूर विजिट करना अभी जो मैं आपको मेट्र स यहां से बाहर निकलने के बाद मुझे यहां पर बॉइस के लिए जीन्स का सेक्शन दिखा जो की है सेल सिर्फ 200 रुपीज और इस तरीके के एक नहीं यहां पर सौ से भी द्यादा स्टॉल्स आपको मिलेंगे बस आप जो भी लेना अच्छे से उसकी पॉकेट्स चेन बट और करोलबाग मार्केट में जब आप एंटर करोगे तो यहां पर पर्मेनेंट एक स्टॉल लगा ही रहते हैं यहां पर 50-50 रुपे का सौ सो रुपे का पचास में कॉलिटी मुझे इस बार बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी विंटर्स में बल्की बेटर रहते हैं लेकि कि आपको कुछ समझ आता है तो देख सकते हो यह 100 रुपीज का जगिंग और लेगिंग का स्टैंड है इसमें देख सकते हो क्वालिटी बहुत फाइन है जीन्स की बेल बॉटम दो मुझे इसमें कुछ भी नहीं दिखा लेकिन हाँ फाब्रिक अच्छा है वाप इसे वाश पर काफी सारी मिलेंगी यह जो आप देख रहो है पूरा 50 रुपीज वाला रैक है इसमें एक ही चीज मुझे समझ आई जो कि यह जम सूट था टीनेज करल के साइस का काफी क्यूट है 50 रुपीज में सिर्फ इतना स्टाइलिश ड्रेस मिल रहा है अगर थोड़ा प्लस जहां मुझे कुछ समझ आएगा वो मैं आपको जरूर दिखाऊंगी यह रैक था 150 का और इसमें टीशिट का जो कलेक्शन है तो जारा का टॉप भी मैंने आपको दिखाया यह ग्रीन टीशिट में दिखा रही उसका स्टफ बहुत अच्छा था नेक्स यहां पर 60 या स्काफ कौन केरी कर सकता है ऐसा लग रहा था कि उससे तो पर्दे बनने चाहिए इतना मतलब थिक फाब्रिक था वो बहुत बुरे वाला था अच्छा नेक्स यहां पर इस टॉल मैं दिखा रही हूँ यहां पर है सेल भाई अगें 200 की वीडियो में आगे बने रहिएग केंज में और स्टेला स्टोज में भी सेल सेल चल रही थी तो वो भी आगे आपको मैं दिखाऊंगी वीडियो में फिलहाल यह कलेक्शन बहुत जादा क्यूट है फ्लाट्स तो हैं यह आप वेस्टन के साथ में भी वेयर कर सकते हैं और एथनिक के साथ भी इसकी यह खासिय तो फ्रेश जब आप लोगे तो जाहिर से बाते क्वालिटी अच्छी मिलेगी कलर चॉइस भी मिलेंगे इसके बाद यहां पर पट्री पर जेंड्स का कलेक्शन है सारा जो आप देख रहे हो 100,00 रुपे में इसमें टीशिट्स भी थे लोर्स भी थे तो यह सब छाटो छा कुछ ना कुछ तो पसंद आही जाने वाला है आगे यहां पर हैरम पैंट्स का सेक्शन है बहुत ही प्यारी इसमें हैरम पैंट्स हैं प्लस साइज का उप्शन नहीं था मीडियम तक यह मिल रही हैं कलर अलग अलग हैं और गॉगल्स के लिए यहां पर मुझे जादा ऑप करवा ही सकते हो अगर वो कम नहीं कर रहें बस छोड़के आगे बढ़ने लगो भी आपने आप कुछ ना कुछ आपको फाइनल रेट लगाई देंगे अभी मैं दर्या गंच गई थी ना वहां पर दुर्गा स्वीट के सामने एक आर्टिफिशल गोल्ड बैंगल्स की शॉ जाओ कहां 200 और कहां 130 तो ऐसा नहीं कि आपी प्यारी प्यारी क्यूट क्यूट ड्रेस यहां पर मिल रही हैं यह जो शॉप है ये भी पर्मनेंट है आप हफ्ते के साथो दिन कभी भी यहां पर आ सकते हो तो यहां पे भी गल्स के लिए बहुत प्यारी आपको टी शिट मार्केट बहुत ही जादा बड़ा है करोल बाग मेट्रो स्टेशन से शुरू होता है आगे खतम होगा फिर गफार के आगे का एरिया लगेगा पूरा फिर गफार में भी एक लाइन कटती है वहाँ पे बिल्कुल टिपिकल जैसा एक सोमबजार लगता है वो भी लगता है किजिए और आप दिली से बाहर से हो इसलिए वो कोशिश जरूर करेंगे आप से थोड़ा एक्स्ट्रा कमाने का क्योंकि आप लोग को आइडिया नहीं होता लेकिन अपनी तरफ से कोशिश कीजिए थोड़ी-बोडी बारगेनिंग जरूर करवाते रहिए हर चीज में अब नेक्स ट्रैक है 130 रुपीज में आप इसमें ट्राउसर और शॉर्ट्स ले सकते हो इसमें कोशिश करना जो यह हौजरी मटीरियल या कॉटन होता है वो लेना वो जो सिंधार्टिक सा मटीरियल चल रहा है चाइनीज वाला प्लीज उससे दूर रहो आप सोच भी नहीं सकते इन फ्यूचर आपको कैसे कैसे डिसीज या स्किन प्रॉब्लम्स हो सकते हैं तो प्लीज अपने कुशिश करो अपने कपडों में जाज स्यादा कॉर्टन या होजडी मटीरियल रखने की चाइनीज कपडों से दूर रही है नेक्स यहाँ पे आपको मार्केट में अगर अंसों से हो जाती है जिसमें कि आपको लैप्टॉप बाग्स या कॉले स्कूल वाले बाग्स मिल जाएंगे अब इनकी जो वारंटी बताई बियाने वो दो साल की बताई है तो हर चीज अच्छे से प्लीज कंफर्म करके उसके बाद पर चीस करना यहां पर चलते फिरते पांच बजे घूम रही थी जंडे वालन मार्केट में एक दो बजे गई थी वहां पूरा कवर करने के बाद मैं इस मार्केट में आई थी अब यहां पर बॉइस के लिए आपको शूज मिल जाएंगे सिर्फ और सिर्फ साड़े तीन सो रुपे की रेंज में आगे एक और दासूसा कलेक्शन दिखाऊंगे बने रही है जिस्ट बगल में यहां पर आपको डेली वेर की स्लीपर मल जाएंगे तो यह है 100 रुपीज में इनकी में गर्ल्स और बॉइस दोनों के लिए था पर क्वालिटी काफी अच्छी है 100 रुपीज के हिसाब से काफी अच्छी है मुझे लगा बहिया 200 कोट करेंगे बढ़ 100 is quite good नेक्स्ट यहां पर एक और फुट्वेर का शॉप है यह बहिया जो पटेल लगर का फ्राइडे मार्किट है खन्ना मार्किट के तरफ से आता है वहाँ पर भी अपनी शॉप लगाते है तो इनके पास जो स्टार्टिंग है वह 100 से थी और यह जो मैं आपको हाथ में अपने भारी भरकम से दिखा रही हो थोड़े स्टाइलिश वाले यह आपको 300 रुपीस तक में मिल जाएंगे और जो भी यह वीडियो देख रहे हैं जरूर खुद भी जान दीजिए अब बच्चों को भी समझाए यह फुट्वे अब मैं पहनती हुँ तो मेरा उसमें जो अंगूठा है वो दबता है अब मैं ही जानती हुँ मैं उसे कैसे पहनती हुँ पर बस उसकी सुंदर्था से चला रहे हुँ मैं उसे पर बिलकुल भी मुझे नहीं किसी छोटे साइस को तो अराम से आएगा यह जो आप शॉप दे इस तरीके के रेंज में मिल जाएंगे इनकी शॉप पे भीड तो बहुत ही जादा थी अगर यहां से किसी ने परचेस किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताना यह एक वैन के बैक साइड में लगाते है आपने देखा होगा कई बार करोल बाग में और इलिया का स्टोर है सामन की कुर्तीज मिल रही है आपको सिर्फ और सिफ 200 रुपीस की रेंज में कॉलर वाली भी है और इसमें आपको डबल एकसल तक का साइज देखने को मिलेगा इनसे जस्ट पास में यहां पे बैक्स का एक पूरा कलेक्शन भीयाने लगा हुआ था तो काफी स्पेशियस है सारे आप जरूरत के समान इसमें रख सकते हो पर इन बैक्स को डिली के भीड़ भाड़ वाले मार्केट्स में बिल्कुल आप बचा के रखना क्यूंकि वो ब्लेड और कटर से ऐसा काट देते हैं कि आपको पता भी नहीं जलता यहां पर अगला जो रहक है यहां पर शॉर्ट का सेक्शन था ऐसा पटोला प्रिंट में आपको मिल जाएगा जैपुरी दुपट्टे हां पर मिल जाएंगे प्राइज वाइस जो कलेक्शन है बहुत ही अच्छी है यह अंकल सिर्फ मंडे को आते हैं और किसी वीकली मार्केट में नहीं लगाते हैं बाकी दिन यह अंकल प्रिंट में वह है पर इनके कलर वगरा कहीं नहीं जाते हैं यह हमेशा इसी तरह के से रहते हैं अब यहां पर जो मैं नेक्स्ट दिखा रहे हूं यह कितना प्यारा वाइबरन कलर है देख सकते हो आने वाले तो हारी सीजन में इस तरीके के दुपट्टे आप ले सकते हैं सिर्फ और सिर्फ 100 रुपीस की रेंज में और यह अंकल परपल वाला नहीं दिखा रहे हैं सारे दिखा रहे हैं अब दिखाये जाके तो यह है सिर्फ और सिर्फ 100 रुपीस की रेंज में आगे मैं आपको ना कुछ ऐसे राजस्थानी बानने वाले लहेंगे दिखाने वाल डाले हुए है 200 रुपीज में मुझे नहीं पता आप ये कब वीडियो देख रहे हो कौन सी तारिख में और कौन सी दिन में पर इनका ये जो कलेक्शन है ये जब तक है तभी तक आपको सेल में मिलेगा जैसे ये सारा आइटम खतम सेल खतम लेकिन इस बार देखो इसमें फ्ल और कोई option इसमें मिलेगा नहीं तो ये है सिर्फ 200 में आगे किन्स में क्या सेल लगी हुई थी ऐसे टेबल वाली वो भी दिखाऊंगी बने रहेगा तो अगर कोई कल विजट करके आया है यहां पर कमेंट करके ज़रू बताना या फिर आप कोई प्लान कर रहा है यहां इसमें कॉटन की भी है जॉजट की भी है और दूसरी तरफ कुछ 250 का था बढ़ी स्कूर्ट की है आगे यहां पर मुझे बहुत अच्छे इस तरीके के पर्स और बाक्स की शॉप दिखी एक ही फिक्स सेल प्राइस इसमें कोई भी आर्टिकल ले सकते हो ज्यादा तर पर्स बाहर भी है कि एक भाहर के आधा सो चॉपन्स कर लेते हो तो आपको दुकांदर पॉलेतिन में बंद कर वो चीज दे देता है जो आपने पसंद की है या परचेश किया है लेकिन एक बार कोशिश करके, पॉलतिन खोल के skill के दुबारे से उसको चेक जरूर किया करो, कि आपने जो चीज मांगी ही थी वही मिली है यह नहीं, आपने जितनी quantity लेनी थी उतनी मिली है यह नहीं, क्योंकि लोग बहुत उलू बनाते है, specially दिले से बाहर वालों के लिए म आप लोग बहुत भोले होते हो तो प्लीज बच के रहे ना इन सब चालाकियों से पता है क्यों बता रहे हूं कुछ दिन पहले भी मैंने कचोडी समची पैक कराई थी भाई दो प्लेट पैक करने को बोला था उसने पैक करके दे दिया घर आके देखा तो एक ही प्लेट है और लिया है वो ठीक समान इनों ने दिया है या नहीं अचा आगे यहां पर कोट सेट्स मिल रहे है बिल्कुल जैसे आप सरोजनी या लाजपतनगर में ड्यूप सेट्स वगरा देखते हो बिल्कुल उसी तरीके के थे कॉटन फाबरिक बहुत सुन्दर एंब्रोईडरी देख क्योंकि इसमें इंब्रोईडरी है किसी में पर्ल्स का काम है सबका काम अलग अलग है और यहां पर आपको इस तरीके के बहुत ही डिजाइनर और प्यारे प्यारे से नाइट सूट्स मिल जाएंगे अब यह वही फाबरिक है जिसके बारे में आपको बता रही थी में लगा रहे थे जो कि जिम वेर के परपस से यूज होती है अब यह भी फाब्रिक सिंथाटिक है बट जिम में यूज किया जाता है स्ट्रेचिबल रहता है इन्होंने जिस तरीके से डिस्प्ले किया था बहुत ही खुब सूरत लग रहा था नेक्स यहां पर एक शॉप मिल रही थी 400 रुपीज की एडल्ट के लिए और उपर कुछ ट्राउजर्स और सब ऐसा अलग-अलग सा ड्रेस वगरा लगा हुआ था इसके बाद ना मार्केट में आपको तीन से चार अलग-अलग शॉप मिलेंगी सॉफ्ट टोइस की क्योंकि यहां पर पर्मनेंट पीछे वाले में आपको 200-200 तक मैक्सिमम मिल जाएगा लैंस काट के बिलकुल आगे इनकी शॉप है नेक्स यहां पर छाटो छाटो वाले सिस्टम में 50 रुपीज के टॉप्स थे तो देख सकते हो आप इसमें भी जो भी पसंद आए अब यह फाइनली जो मैं आपको टेब सेल लगाया हुआ है तो प्राइज आप देख सकते हो और यहां पर यहां पर सिर्फ और सिर्फ तीन सो रुपेगा मिल रहा है आपको कुछ नहीं करना इसे घर ले जाके वाश करना है और इस मंडे कल मैं ने वीडियो कवर किया है तो अब आगे देखते हैं कब तक यह सेल चलेगा जैसी यह आप देख रहे हो गिन्यों वाला सा जो है इसमें नीचे वाली लाइन थोड़ी नीचे आ रही है देख सकते हो तो इसे थोड़ा सा डेंटिंग पेंटिंग की ज़रत है बाकि सब चीजे दुरुस्त है और दूसरी साइड यहां पर 200 रुपीज में किन्स सूट फाबरे की शॉप नहीं देखी है नीचे यहां पर 300 रुपे का सेल है पॉलतिं से निकाल के चेक करके जरूर देखना और उपर यह सारे प्योर कॉटन के सूट्स है इसमें जैपुरी डेजाइन भी है लाइट कलर डार कलर सब मिल जाएंगे आगे फिर से मुझे सूट किया है तो मेट्र स्टेशन से जब से मैं निकलियू बस में सीधा ही सीधा वाक कर रहे है और यह पूरा मार्केट बिल्कुछ सीधा ही सीधा है आपको कोई टर्न लेफ्ट या राइट साइड नहीं करना होता इनके अंगल के जर्ट पगल में यहां पे एक वोडन जाती हूँ अचा आगे यहां पर एक अंकल जी बेट शीट सेल कर रहे हैं इतनी कर्मी में इनके बास ब्लांकेट भी मिल रहे है क्योंकि दिल्ली से बाहर से कई लोग आते है ठंडी जगह हो से तो वो यहां से ब्लांकेट ले जा सकते हैं साड़े 600-500 में आपको मैक्सिमा म यहां पर बेट शीट मिल जाएंगी अच्छी जाए पुरी कॉटन मार्केट में आपको क्रॉकरी के भी बहुत से ऑप्शन मिलेंगे और यहां पर एक टिप टॉप मार्केट भी है आप लोग बताना वहां की प्राइज़ और कलेक्शन कैसी है तब मैं जाके कवर करूँग इसका एक बटन नहीं दिख रहा बढ़ अंदर था किसी में भी ऐसा नहीं है यूज जो या बटन टूटा है अच्छी थी सारी कलेक्शन नेक्स्ट जो सेल में आपको दिखा रहे हूं यह सिर्फ सौ रुपे की और इसमें बच्चों के लिए बहुत अच्छी लेगिंग ज यहां पर आपको गर्ल्स के लिए शॉट मिल जाएंगे शॉट्स मिल जाएंगे सेल प्राइज है 100 रुपीज का और इसमें भी जो साइज है वो प्लस तक का आपको देखने को मिलेगा क्वालिटी वाइज अच्छा है करना क्या था बस जीन्स को काट के शॉट्स बनाने है तो वही यहां पर मिल रहे हैं तो उपर का सामने आपको लोकेशन में दिखा रही हूँ इसके जिस्ट ऑपोजिट में मिलेंगे एक और बैक्स की शॉप में आपको बताया ना ये वही है मातर तीन सुर रुपे में काफी अच्छे डिजाइनर बैक्स इनके पास आपको मिल कई बैक्स में साथ में चोटू से आपको पाउच भी मिल रहा है आप उसमें कुछ भी कर सकते हैं मुझे बताओ इस जो गोलू में आप किया करोगे इस बैक के साथ जो गोलू है इसमें आप क्या कैरोगे मुझे कमेंट करके बताना मैंने इन बहीं से पूछा आप और पार्टी वेर रहेगा बड़े भी है कॉलेज बैग्स बाइग से डेनिम लुक में मिल जाएंगे आपको यह देखो यह सुरॉस्की वाला है है यह भी काफी आजकल चलता है यह किसका कॉपी आप मुझे कामेंड करके बता सकते हो डियॉर का बहुत ही प्यारा पीस है स्कूल कॉलेज बैग्स इस सब इनके बास में मिल जाएंगे इन्होंने मैकसिमम प्राइज बताया है इन्होंने बोला बहुत महंगे से महंगा मिल जाएगा बहुत महंगे से महंगा तो अगर आपके पास बहुत महंगे से महंगे का बजट है तो ज़रूर भया के पास चाह सकते हो नहीं बैग सच में अच्छे हैं डिजाइनर है कई तो मैंने अभी तक किसी मार्केट में नहीं नहीं देखे मैं रोज ही कई ना कई घूम रहे होती हूं इनक से जस्ट आगे आपको एक पूरा सेक्शन मिलेगा हैर अक्सेसरी का इसमें रिबन्स हैं सब कुछ आपको मिल जाएगा सब के देखो प्राइजर लग लग हैं यहां पे जो 10 रुपीज से रिबन्स वगएर वो स्टार्ट वगएर आपको मिलेंगे ठीक है तो यह लोकेशन में आपको दिखा दी है इसके बाद जहां पे करोल बाग से आप चलना शुरू करोगे ना म अब यह चीज मुझे पूरी मार्केट में सबसे हटके लगी एन आई विश की यह हर मार्केट में मिले बहुत खुबसूरत इस तरीके के राजस्थानी लहंगे आपर मिल रहे थे इसमें जो चोली है वो सीली सिलाइड नहीं है और यहां पे कुछ ऐसा वनपीस गुरती भी हैं चंदेरी में लहरिया दुपट्टे के साथ में और गैंजा बहुत खुबसूरत लग रहे हैं नीचे भी अंकल जी के पास में काफी सारे सूट्स रखे होए थे नॉमिनल प्राइजस के 500-600 वाले भी थे यह वाले अंकल जी नहीं थे इनसे बगल वाले अंकल हैं यह वा कुछ नहीं लेना देना उनको सिर्फ कस्टमर चाहिए तो सब बहता के जस्ट आपको मिलेंगे अगर कभी बाइचांस यहां जाओ तो उन्हें बता ज़रूर देना कि यूट्यूब पे देखा था ताकि उनको मैं कहते हूँ कल को कोई और व्लॉगर भी जाए तो कम से कम व बड़े आपको स्टील और अलमुनियूम के बरतन भी मिल जाएंगे इनके प्राइज काफी मुझे जनुवन लगे इसलिए मैं दिखा आ रहे हूं तो यह आप यहां से परचीस कर सकते हो तो दिखो स्टेनलेस्टील की कढ़ाई भी है और पैंस भी है टी पैंस भी है यह पैंस स्टॉल और यहां पर साडी shapis मिल रह रहे हैं इस पूरे स्ट्रीट मार्केट में मुझे कहीं कोई साडी शॉप ऑच देखने को नहीं मिली पर्मेरेंन्ट प्र्मिंट स्टॉर्स में तो है जाहर सी बात है तो स्टीट मार्केट में सिर्फ एक ही स्ट्ल मुझे मिला यहां पे 250 रुपीज की रेंज में साडी मिल रही हैं और मेरे बगल में एक काफी बुजर्ग आंटी जी ये ब्लू वाली साडी परचेस कर रही थी मुझे लगता है कभी न कभी उन्होंने मेरा वीडियो जरूर देखा होगा क्योंकि बिल्कुल जिद पे थी कि भाई पूरी साडी दिखा पूरी साडी ब्लाउस तक दिखा तो बहुत ही समझदारी की बात आंटी कर रही है देख सकते हो पूरी साडी ओपन करके चेक करके देख और भाया देखो खोल के राजी नहीं है, यह नहीं कि एक बार में पूरी साड़ी खोल के दिखा दें, खैर, तो यहां पर maximum जो प्राइज है वो साड़ी 400 रुपे का है, बाकी आगे 250 रुपीज की थी, नेक्स जहां पर जो आपको शॉप में दिखा रहे हूं, इनके पास ना कुंफु पंडा मुवी के सारे क्यारेक्टर्स है, देखो सबसे आगे मैं दिखाती हूं आपको, इसमें 80 रुपे के भी हैं, 50 के दो भी हैं, सबसे आगे देखो यहां पर गुरु शीफू है, फिर बीच में यहां पर आपको उगवे मिल जाएंगे, और सबसे पीछे पूरा इन्होंने इसी चीज का अपना यह जो है शॉप लगाया हुआ है, इसमें ठंडा गरम रखने वाली आपको बॉटल भी मिल जाएंगी, बच्चों के लिए जो टांगने के लिए परपस से होती है, वो भी मिल जाएंगी, ठीक है, प्राइसिंग जो है इनमें 100 की मुझे शॉप लगी दिखी, तो इनके पास जो सेल है, वो है सिर्फ और सिर्फ 200 रुपे का, अच्छे से हर चीज को चेक करके तभी परचेस करना चाहे, आप कहीं से आ रहे हो, किसी भी मार्केट में, इनके जस्ट पगर में बहुती क्यूट क्याप्स मिल रही हैं, अगर आप किसी मॉल में या किसी ब्रैंड में लेने जाओगे, थाउजन रुपीस से कम की नहीं मिलेगी, तो इस तरीकी कि आपको डिजाइनर कैप्स यहां पर मिल जाएंगी, चोटे बच्चों के लिए भी है, और बड़ों के लिए भी है, टीनेज के लिए, गर्ल्स का ह तो यह मार्केट जो है, खतम हो जाती है, अभी गफार से पहले कही सारा मार्केट में आपको दिखाया है, तो यहां पर लेट साइड में आपको बहुत सारे लगेज और बाग्स, ट्रैवलिंग बाग्स का शॉप देखने को मिलेगा, इनके सब के अलग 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 सकते हो, वो जरूर दिखाना, शॉपिंग करने से पहले, लास्ट में आप एक और फुट्वेर की शॉप है, सेल प्राइस है 3.50 और इनके पास में भी काफी अच्छे आर्टिकल्स हैं, सारे फ्लाट्स में थे, अब सामने जो आप देखरो, यहां से वेलकम टू गफार मार 2.50 प्राइस